भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेली गई बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी का समापन हो चुका है। आपको बता दें कि दोनों देशों के बीच चौथा टेस्ट मुकाबला अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया। इस मुकाबले के नतीजे की बात करें तो मुकाबला ड्रॉ समाप्त हुआ और भारत ने बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी को 2-1 से अपने नाम किया। टेस्ट सीरीज में टीम इंडिया की ये शानदार जीत रही और भारत ने लगातार चौथी बार बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी को अपने नाम किया। अगर बात करें इतिहास की तो साल 2017 से लेकर 2023 तक जब जब भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टेस्ट सीरीज खेली गई, तब तक टीम इंडिया ने तिरंगे को ऊंचा लहराते हुए सीरीज अपने नाम की। साल 2017 में दोनों देशों के बीच बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी हुई, जहां भारत ने 2-1 से सीरीज को अपने नाम किया। 2019 में एक बार फिर से टीम इंडिया ने 2-1 से सीरीज को जीता। साल 2021 में गाबा के मैदान पर ऋषभ पंत की पारी के बाद भारतीय टीम ने 2-1 से बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी को जीता और अब साल 2023 में जब भारत में ये सीरीज खेली गई तब भी टीम इंडिया ने 2-1 से सीरीज को अपने नाम किया। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच साल 2023 की सीरीज हाईलाइट की बात करें तो पहला मुकाबला दोनों देशों के बीच नागपुर के मैदान पर हुआ, जहां भारत ने शानदार जीत हासिल की और टीम इंडिया इस मुकाबले को जीतने के साथ इस सीरीज में बढ़त बनाने में कामयाब रही। भारत ने वो मुकाबला पारी और 132 रनों के अंतर से जीता। दोनों देशों के बीच दूसरा मुकाबला दिल्ली के मैदान पर शुरू हुआ। केवल ढाई दिन में खत्म हुए इस मुकाबले में टीम इंडिया ने छह विकेट से जीत हासिल की और, और सीरीज में दो जीरो से बढ़त हासिल की। तीसरा मुकाबला इंदौर के मैदान पर हुआ। यहां ऑस्ट्रेलिया की टीम ने जीत हासिल की और ढाई दिन में खत्म हुए इस खेल में टीम इंडिया को नौ विकेट से हार का सामना करना पड़ा। चौथा मुकाबला ड्रॉ साबित हुआ और टीम इंडिया ने सीरीज को दो एक से जीत लिया। सीरीज के चौथे मुकाबले की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पहली पारी में 480 रन बनाए, जिसके जवाब में टीम इंडिया ने पहली पारी में पाँच सौ इकहत्तर रन का स्कोर खड़ा किया। विराट कोहली के एक सौ छियासी रन, शुभमन गिल के 128 की बदौलत टीम इंडिया ने 500 के आंकड़े को पार करते हुए इक्यानवे रनों की बढ़त पहली पारी में हासिल की। हालांकि टीम इंडिया की बढ़त तक चौथा दिन बीत चुका था। ऐसे में ऑस्ट्रेलिया की टीम के पास केवल पांचवा दिन था और मैच का नतीजा निकल पाना मुश्किल सा नजर आ रहा था। हुआ भी आखिर वही, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने दूसरी पारी में 175 रन बनाए और मुकाबला ड्रॉ समाप्त हुआ, क्योंकि पांचों दिन का खेल खत्म हो चुका था। अब आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच वनडे सीरीज खेली जाएगी, जहां रोहित शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया 17 मार्च से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज का आगाज करेगी। आपकी जो कुछ राय है कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।